Hello guys, welcome to our channel depth study. आज के क्लास में bsc1stsemester chemistry में हमारी जो यूनिट चल रही थी वो चल रही थी यूनिट थर्ड, और इसी में हमारा जो टॉपिक है वो आज के क्लास में होने वाला है Ionization potential पर। तो Ionization potential यानी कि इसको हम शॉर्ट में आईपी बोलते हैं। इससे पिछले वाला क्लास अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पर हमने आपको पढ़ाया था ईए के बारे में। ईए का मतलब होता है electron, electron affinity. Electron affinity एक बार थोड़ा सा आपको याद दिला देते हैं। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वो होती है जो हम इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की जो टेंडेंसी क्षमता होती है उसी को हम इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बोलते हैं। तो वैसे यहाँ पर अब हम आज के क्लास में एक आपको आईपी यानी कि Ionization potential के बारे में बताएँगे और साथ में ईएन बताएँगे। ईएन का मतलब है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में बताएँगे। जब हमने आपको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पढ़ाया था तब ये बात हमने आपको कही थी कि आप इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पढ़ लीजिए, बाकी के दो आपको ऐसे ही याद हो जाएँगे फ्री में, ठीक है। तो कहने का क्या मतलब है, और ये भी हमने आपको बताया था कि ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता ही आता है। इन तीनों में से एक क्वेश्चन ज़रूर आपका एग्जाम में फंसेगा, या तो ई ए आएगा, I P आएगा, ई एन आएगा। इन तीनों में से ज़रूर हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। लॉन्ग क्वेश्चन कितने का आता है, एक पंद्रह नंबर का लॉन्ग आता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप एक याद कर लेते हैं कोई भी इन तीनों में से किसी भी टॉपिक को, तो दो जो है वो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएँगे। बस थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो हम आज की क्लास में आपको क्लियर कर देंगे। तो I hope अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो आपको समझ में आ जाएगा सब कुछ। हमने बता भी दिया, एक बार रिपीट भी कर दिए, रिपीट कर देते हैं। जो ई ए होता है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, जो इलेक्ट्रॉन को हम लेते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, ग्रहण करते हैं, उसी की टेंडेंसी यानी क्षमता को हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बोलते हैं। अब हम बात करने वाले हैं Ionization potential पर। ये क्या होता है भाई, ये इसको हम क्या कहते हैं, तो इसका मतलब है Ionization potential यानी कि आईपी का मतलब होता है जो हम इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देते हैं। डोनेट का मतलब है किसी को दे देते हैं, तो जो वहां पर एनर्जी रिलीज होती है उसी को हम क्या कहते हैं, Ionization potential. इसकी डेफिनेशन आपको बताते हैं तो और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी तो आपको I hope याद ही हो गया होगा कि इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहलाती है। यहाँ पर हमने लिख रखा है कि किसी एलिमेंट के एक आइसोलेटेड गैसियस एटम के वैलेंस शेल, वैलेंस शेल बता चुके थे जो बाहरी कोश होता है, से एक इलेक्ट्रॉन को जब हम डोनेट कर लेते हैं, डोनेट करने के लिए जितनी एनर्जी की हमें ज़रूरत होती है, नीड होती है, उसे उस एलिमेंट का क्या होता है वो Ionization potential उसे हम कहते हैं। और इसको किस में व्यक्त करते हैं, किलो जूल पर मोल में। ये क्या लिखा हुआ है, के का मतलब है किलो, जे का मतलब जूल, किलो जूल पर मोल में इसे हम व्यक्त करते हैं। उसके बाद वही लाइन जैसा हमने आपको ये इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में बताया था कि अगर आप एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहे हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, फर्स्ट ये, दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहे हैं उसे हम सेकेंड ये, तीन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहे हैं तो थर्ड ई है। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी होगा कि अगर आप एक इलेक्ट्रॉन, एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं तो उसे सेकेंड आईपी, थर्ड आईपी, जैसे कि अगर आप दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं तो उसे हम सेकेंड आईपी कहेंगे, यानी सेकेंड Ionization potential. अगर तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं तो थर्ड आईपी। इसी तरीके से डैश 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 यानी एंड सो ऑन हमने यहाँ पर लिख दिया है। और फिर उसके बाद वही सेम, वही देखिए एट इट इज वही लाइनें हैं, बस क्या कर दिया है, जहाँ पर ई ए था, ई ए को हटाकर क्या कर दिया, आईपी कर दिया। बस आपको पूरे उस टॉपिक से ई ए को हटा के आईपी करना है और जितनी बस ये डेफिनेशन थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। वहाँ पर क्या हो रहा था, इलेक्ट्रॉन को हम एक्सेप्ट कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे। फिर उसके बाद देखिए वहाँ पर भी यही लाइनें लिखी थी कि सेकेंड जो ई ए की वैल्यू क्या होती है, सदैव निगेटिव होती है। यहाँ पर भी ये होगा कि जो सेकेंड Ionization potential की जो वैल्यू होगी वो भी कैसी होगी, निगेटिव होगी। क्यों होगी? क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन के कारण जो एनर्जी होती है वो खर्च करनी पड़ती है। फिर उसके बाद देखिए लिखा हुआ है एक एग्जाम्पल, एक सोडियम है, सोडियम ने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दिया। जब भी किसी को इलेक्ट्रॉन दे देते हैं तो प्लस चार्ज आता है, और अगर लेते हैं तो क्या आता है, माइनस आता है। ये अब आपको हम कई बार बता चुके हैं। यहाँ पे डोनेशन करना है तो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दिया तो देखिए प्लस आ गया, निकाल दिया इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। इसी तरीके से एमजी के यानी मैग्नीशियम के बारे में बात करेंगे तो ये एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो जो हीट यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, नीड जो एनर्जी होती है वहाँ पर हम क्या लिखेंगे, फर्स्ट आईपी है ये, यानी कि जो हीट निकली है इसको हम फर्स्ट आईपी कहेंगे, ठीक है। यानी कि फर्स्ट Ionization potential, एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है तो क्या है ये, फर्स्ट Ionization potential. उसके बाद क्या करा, फिर हमने एमजी पॉजिटिव ले लिया, जब ये एक इलेक्ट्रॉन और डोनेट करेगा तो ये हो जाएगा एमजी डबल पॉजिटिव, और यहाँ पर जो इसको हम क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है तो इसे क्या कहेंगे हम, सेकेंड Ionization potential. तो I hope आपको एग्जाम्पल भी समझ में आ गया होगा। अब ये सारा एडिटिव वैसा ही लिखा है जैसा हमारा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में लिखा था, बार बार यही बात कह रहे हैं, बस वहाँ पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी था तो हमने इस ई ए लिखा था, यहाँ पर क्या है Ionization potential, तो यहाँ पर ई ए को हटा हटा कर आपको क्या करना है, बस I P लगाना है। समझा हम पहले ही चुके थे, बस एक बार आपको पढ़कर और बता देते हैं। लिखा हुआ है factors affecting ionization potential, atomic radius के बारे में भी बताया था हमने आपको कि एटॉमिक रेडियस अगर बढ़ेगी तो Ionization potential यानी कि आईपी की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि आई अगर जाहिर सी बात है अगर रेडियस बढ़ेगी तो आईपी का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि एक दूसरे के अपोजिट ये काम होता है। हमने आपको याद करने का तरीका भी बताया था। क्यों हो जाता है तो लिख दिया कि क्योंकि वैलेंस शेल से जो न्यूक्लियस की दूरी होती है, डिस्टेंस होती है, वो बढ़ जाती है और इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्टिव फोर्स कम हो जाता है। उसके बाद अब हम आपको ये लाइन याद करने का तरीका बताते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये न्यूक्लियस है, वैलेंस शेल हमारा कई काफ़ी दूर पे है, तो जाहिर सी बात है न्यूक्लियस से लेकर वैलेंस शेल की दूरी बढ़ेगी। अब बताइए यहाँ पास वाले में अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, अट्रैक्टिव फोर्स ज़्यादा होगी, ठीक है, इससे और इससे जो थोड़ा सा और दूर होगा अगले स्टेप पर, वो थोड़ी और यहाँ पर अट्रैक्टिव फोर्स कम हो जाएगा। लेकिन जब डिस्टेंस जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी उतनी ज़्यादा जो अट्रैक्टिव फोर्स है, जो आकर्षण बल है, वो भी कम होता जाएगा। तो वही हमने लाइन यहाँ पर लिखी भी हुई है। उसके बाद इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, तो यहाँ पर लिख दिया कि अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है वो बढ़ेगा तो न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच जो अट्रैक्टिव फोर्स है, आकर्षण बल है, उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ती जाती है, इंक्रीज होती जाती है, जिससे आईपी की वैल्यू भी बढ़ेगी। वहाँ पर भी यही था कि अगर ईए की वैल्यू बढ़ती है, मतलब कि सॉरी यहाँ पर अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की वैल्यू अगर बढ़ेगी, यहाँ पर अट्रैक्टिव फोर्स की वैल्यू बढ़ेगी, तो आईपी की वैल्यू भी बढ़ेगी या ईए की वैल्यू भी बढ़ेगी। उसके बाद जो थर्ड हमारा फैक्टर है वो है पेनिट्रेशन इफेक्ट। ये क्या है, अगर एस ऑर्बिटल के लिए आईपी की वैल्यू पीडीएफ से कम होती है क्योंकि इसकी पेनिट्रेशन पावर ज़्यादा होती है। देखिए जहाँ पर ईए था वहाँ पर क्या कर दिया, आईपी कर दिया। ऐसे ही शील्डिंग इफेक्ट में पूरा एडिटिव वैसे ही लिखा हुआ है, जहाँ पर ईए था वहाँ पर क्या कर दिया हमने, आईपी कर दिया। उसके बाद अगला जो है हमारा ट्रेंड इन पीरियोडिक टेबल, या इसमें देखिए दो ही पॉइंट आते हैं, एक अलोंग अ पीरियड और एक अलोंग अ ग्रुप। तो अलोंग अ पीरियड में क्या लिख दिया कि किसी पीरियड में अगर आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो आईपी की वैल्यू बढ़ेगी, और अगर आईपी की वैल्यू बढ़ती है तो एटॉमिक रेडियस क्या हो जाती है, कम हो जाती है। उसके बाद आपको बस इतना ही इसमें याद रखना है कि अगर आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो क्या होगी, हमारी आईपी की वैल्यू बढ़ेगी, और अगर आप टॉप टू बॉटम आ रहे हैं तो क्या होगी, आईपी की वैल्यू आपकी कम होती चली जाएगी। ठीक है, तो ये बात आप याद में रखें तो आपको लिखने में आसानी भी रहेगी। यहाँ पर लिख भी दिया है कि किसी ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाने पर आईपी की वैल्यू कम हो जाती है। उसके बाद effect of IP on chemical behaviour, तो देखिए सेम सब कुछ वैसे लिखा है, बस ईए की जगह पर हर जगह हमने आईपी को लगा दिया है, बाकी एडिटिव सब कुछ वैसा ही है, तो आप पढ़ लें, क्योंकि इससे पिछले वाले क्लास में हमने सबको डिटेल में बताया था, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखा है तो आप जाकर देख लीजिए। तो इस क्लास में हम इतने रखते हैं, पूरा टॉपिक हमने अच्छे से कवर कर दिया है, पूरे आईपी यानी Ionization potential के बारे में पूरा आपको बता दिया है। लॉन्ग क्वेश्चन था, हमने आपको बार बार ये बात कह रहे हैं कि आप इन तीनों में से कोई एक टॉपिक याद कर लीजिए। अगले क्लास में हम आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में भी बता देंगे, सेम एडिटिव वैसे ही, बस थोड़ी सी डेफिनेशन बस थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। तो इस क्लास में इतने रखते हैं। I hope आपको पूरा क्लास अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं इसके अगले नेक्स्ट वीडियो में अगले नए टॉपिक के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।